नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल keystosuccess में। आज का हमारा टॉपिक है e commerce. ठीक है, e commerce के MCQ देखेंगे हम। लगभग पांच बुक से क्वेश्चन निकाले गए हैं। ठीक है, ये पार्ट वन है। हम कोशिश करेंगे कि 200 से 300 MCQ आपके सामने लाए, आपके सामने लाए, जिससे कि आपको कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में नया ना लगे और क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा अटेम्प्ट हो पाए। ठीक है, और सही अटेम्प्ट हो पाए। तो आपने अभी, अभी तक आपने अभी तक हमारे ई गवर्नेंस का वीडियो नहीं देखा तो वो देख लीजिए। और कंप्यूटर और एम पी जी के के हम लोग ऑलरेडी कवर चुके हैं लूसेंट से, और दो तीन बुक से कवर कर चुके हैं उसके MCQ, तो उसे भी देखना बिल्कुल ना भूलें। आई बटन में आपको दिख जाएगा या एंड स्क्रीन में आपको मिल जाएगा। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो देख लेते हैं e commerce क्या है। पहला क्वेश्चन, सूचना प्रौद्योगिकी एवं उन्नत कंप्यूटर नेटवर्क का उपयोग व्यापारिक गतिविधियों में करना ही e commerce कहलाता है। नेक्स्ट देखते हैं e commerce का उदाहरण नहीं है पूछा रहा तो कौन सा नहीं है? Physical product, digital goods services, online shopping, online chatting. क्या नहीं है? ऑनलाइन चैटिंग नहीं है। कॉम्पसर्व की स्थापना हुई किस वर्ष हुई थी? 1970 में। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं इसके बाद इलेक्ट्रॉनिक शॉपिंग का आविष्कार किसने किया था? 1979 में माइकल एल्ड्रिच ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पहला B to B business to business online shopping system किसने शुरू किया था? किसने? थॉम थॉमसन हॉलीडे ने 1981 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कंपनी ने सर्वप्रथम अपना e commerce प्लेटफॉर्म लॉन्च किया था? किसने किया था? फेसबुक, गूगल, बोस्टन कंप्यूटर या एप्पल कंप्यूटर? किसने? बोस्टन कंप्यूटर ने किया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पेपल ऑनलाइन पेमेंट सिस्टम की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? किस वर्ष हुई थी? नाइनटीन एटी, नाइनटीन नाइन्टी एट में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैक मा द्वारा अलीबाबा डॉट कॉम की शुरुआत किस वर्ष से की गई थी? ऑप्शन यहाँ पे दे दिए गए, आप कोशिश करिएगा अटेम्प्ट करने की, हम सीधा आंसर बताएंगे। 1999 में की गई थी। ठीक है, गूगल एडवर्ड्स की शुरुआत कब से मानी जाती है? 2000 में। ठीक है, इसके देखते हैं गूगल ने अपना online payment system Google wallet कब से शुरू किया गया था? 2011 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा एप्पल कंपनी का मोबाइल पेमेंट सिस्टम है? Apple Pay, Apple wallet, Apple payment, कौन सा हो जाएगा? एप्पल पे। इसका देखते हैं रिलायंस रिटेल द्वारा जियो मार्ट की शुरुआत, जियो मार्ट की शुरुआत किस वर्ष से की गई? 2015, 2018, 2020, 2021। कब की गई थी? 2015 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डी मार्ट के संस्थापक कौन है? डायरेक्ट आंसर दे दिया गया, राधा कृष्ण दमानी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, डी मार्ट की स्थापना किस वर्ष से हुई? 2002 में हुई थी। ठीक है, नेक्स्ट है, रिलायंस रिटेल की शुरुआत किस वर्ष से मानी जाती है? ऑप्शन हमारे ये है 2006, 5, 2002, 2001, 2006 से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यायका के संस्थापक कौन है? फाल्गुनी नायर, फाल्गुनी अय्यर, फाल्गुनी शर्मा, फाल्गुनी पाठक। कौन है? फाल्गुनी नायर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनिकॉर्न कंपनी किसे कहते हैं? उसकी वैल्यू पूछी जा रही है, कंपनी की वैल्यू कितनी होती है तब यूनिकॉर्न कंपनी कहा जाता है उसे। One billion dollar, ten billion dollar, hundred billion dollar, fifteen billion dollar. तो क्या हो जाएगा? वन बिलियन डॉलर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेक्टोकॉर्न कंपनी किसे कहा जाता है, जिसकी, जिस कंपनी की वैल्यू कितनी होती है? One billion dollar, ten billion dollar, hundred, one thousand, कितनी होती है? हंड्रेड बिलियन डॉलर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाइपर मार्केट से आप क्या समझते हैं? क्या समझते हैं? Hyper store, super store, super centre, super market plus departmental store. तो क्या हो जाएगा इसका? और नेक्स्ट है ऑल ऑफ दिस, तो क्या हो जाएगा? सभी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वॉलमार्ट डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Walmart, D Mart, hyper city, Big Bazaar, Reliance Fresh किस तरह के मार्केट है? हाइपर मार्केट है, सुपर मार्केट है, सुपर रिच मार्केट है, सुपर सेंट्रिक मार्केट है। कौन सा है? हाइपर मार्केट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें से कौन सी हाइपर मार्केट और उनकी कंट्री की जोड़ी सही नहीं है, पूछा जा रहा था। बिग सी कहाँ का? थाईलैंड का है। Lulu market UAE, E mart, E mart South Korea, Panda Saudi Arab, Imtiaz market Pakistan, Aeon market Japan, Refah market Iran, west side India, Jusco Japan, Walmart USA और नन। तो क्या हो जाएगा? सभी के सभी सही है, ठीक है, कोई भी गलत नहीं है, किसी का भी गलत मिलान नहीं है। इसका देखते हैं दोस्तों, आपको समझ में आ रहा होगा कि हमने कितने रिसर्च करके वीडियो बनाया गया है, ठीक है। कंटेंट बहुत अच्छा लाया गया आपके लिए, बस आप सब्सक्राइब कीजिए और हमारे साथ बने रहिए। हम आपके लिए अच्छे से अच्छे क्वेश्चन लेके आएंगे, ठीक है, जो एग्जाम में बन सकते हैं। कन्वीनियंस स्टोर से आप क्या समझते हैं? यहाँ डेफिनेशन लिखी हुई है इसकी, देख लीजिए एक बार। कन्वीनियंस शॉप और corner shop is a small retail business that stocks a range of everyday items such as coffee, groceries, snack foods, confectionery, soft drink, tobacco products, over the counter drugs, toiletries, ठीक है, न्यूज़पेपर एंड मैगजीन। तो कन्वीनियंस शॉप पे ये सब आइटम अवेलेबल होते हैं एवरीडे, ठीक है। एवरीडे के जो यूज़ करने वाले आइटम होते हैं वो सब कन्वीनियंस शॉप पे अवेलेबल होते हैं, जो कि रिटेल बिजनेस में काम करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, order me e commerce platform किसने लॉन्च किया था? मुकेश अंबानी, अनिल अंबानी, रतन टाटा और रामदेव बाबा। किसने? रामदेव बाबा ने। स्वदेशी है ये, ठीक है, तो इसके ऊपर स्वदेशी प्रोडक्ट को ज़्यादा बढ़ावा मिलता है। इसके बाद देखते हैं question, Isha Shopee e commerce platform किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? बाबा रामदेव, सदगुरु, वेदऋषि, हिमालय। किसने? सदगुरु ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिंत्रा e commerce कंपनी की शुरुआत किस वर्ष से हुई? 2006, 2007, 2008, 2009। कब से? 2006 से हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मिंत्रा कंपनी का हेडक्वार्टर किस शहर में स्थित है? बेंगलुरु, हैदराबाद, चेन्नई, मुंबई। कहाँ है? बेंगलुरु में। नेक्स्ट है, मिंत्रा के संस्थापक इनमें से कौन नहीं है? मुकेश बंसल, विनीत सक्सेना, आशुतोष लवानिया, सचिन बंसल। कौन है? सचिन बंसल नहीं है। वर्ष 2014 में किस कंपनी ने मिंत्रा कंपनी का अधिग्रहण कर लिया था?
ऑप्शन है ऑप्शन है फेसबुक, फ्लिपकार्ट, अमेजन, गूगल। किसने? फ्लिपकार्ट ने। फ्लिपकार्ट की स्थापना 2007 में किसने की थी पूछा जा रहा। मुकेश बंसल, सचिन बंसल, बिन्नी बंसल, सचिन तेंदुलकर। तो किसने की थी? इन तीनों ने की थी, लेकिन इसमें सचिन बंस सचिन तेंदुलकर नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस इसमें से कौन सी कंपनी फ्लिपकार्ट की सब्सिडरी कंपनी नहीं है पूछा जा रहा है। तो कौन सी कौन सी नहीं है? Myntra, Jeeves, too good, Cleartrip, E cart, ये सभी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, फ्लिपकार्ट का हेडक्वार्टर किस शहर में स्थित है? कहाँ पर है? बेंगलुरु, चेन्नई, कलकत्ता, हैदराबाद। कहाँ है? बेंगलुरु में। नेक्स्ट है, अमेजन कंपनी की स्थापना किस वर्ष हुई? उन्नीस सौ चौरानवे, उन्नीस सौ पंचानवे, उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ संतानवे। कहाँ हुई थी? उन्नीस सौ चौरानवे में। नेक्स्ट है, स्नैपडील कंपनी की स्थापना किस वर्ष हुई? 2010 में हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, स्नैपडील कंपनी के संस्थापक कौन है? रोहित बंसल और कुणाल बहल। दोस्तों आपके लिए क्वेश्चन बहुत अच्छे लाएंगे और जो भी क्वेश्चन लाया जाएगा एकदम क्लियर कट आपको पता चल, चल रहा होगा। जैसे कि स्नैपडील के बारे में बात कर ले तो इसका आपको ईयर भी पता चल गया, किसने की वो भी पता चल गया, ठीक है, और हेडक्वार्टर भी पता चल गया। तो आपके लिए इतना अच्छे क्वेश्चन बनाए जा रहे हैं तो आप हमें सपोर्ट कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्नैपडील कंपनी का हेडक्वार्टर किस शहर में स्थित है? दिल्ली, अहमदाबाद, भोपाल, मुंबई। कहाँ है? दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Jabong dot com e commerce company का स्थापना किस वर्ष हुआ था? 2012 में, ठीक है, और ये इंडियन कंपनी, ठीक है। जबोंग कंपनी की स्थापना इसमें से किसने नहीं की पूछा जा रहा है, तो इसके देख लेते हैं संस्थापक में कौन कौन शामिल है। प्रवीण सिन्हा, लक्ष्मी पोटलूरी, अरुण चंद्र मोहन एंड मनु कुमार मनु कुमार जैन। तो इसमें सभी शामिल है, ठीक है, इन सभी ने मिलकर की थी। नेक्स्ट है, जाबोंग का वर्ष 2016 में किस कंपनी ने अधिग्रहण कर लिया? किसने किया था? मिंत्रा ने। नेक्स्ट है, ये भी e commerce कंपनी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 2009 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी कंपनी के संस्थापक कौन है? दानिश अहमद, मनमोहन अग्रवाल, नितिन अग्रवाल, राजुल राहुल जैन। तो ये सब है, ठीक है। हाउसिंग डॉट कॉम कंपनी के संस्थापक कौन है पूछा जाएगा तो राहुल यादव है। क्राफ्ट्स पिला e commerce कंपनी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 2011 में हुई थी, इंडिया ने, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, e commerce में इसमें से कौन सी तकनीक का प्रयोग नहीं होता है? E D I, E B B, E F T, email. तो किसका नहीं होता है? ये सभी तकनीक का उपयोग होता है, ठीक है। इसका देखते हैं, e commerce की प्रमुख तकनीक ई डी I का फुल फॉर्म क्या है? Electronic data inter interchange. Next है, e commerce की प्रमुख तकनीक ई बी बी का फुल फॉर्म क्या है? Electronic bulletin board. Next है, e commerce की प्रमुख तकनीक तकनीक ई एफ टी का फुल फॉर्म पूछा जा रहा है, तो क्या हो जाएगा? इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर, ठीक है। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है, E D I e commerce तकनीक का सर्वाधिक प्रयोग किस प्रकार के e commerce में किया जाता है? किस में किया जाता है? B to B, B to C, G to C, C to C. तो किस में किया जाता है? बिजनेस टू बिजनेस में किया जाता है, ठीक है। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है, E B B electronic bulletin board e commerce तकनीक का e commerce तकनीक का प्रयोग इसमें से किस वेबसाइट में किया जाता है?
Quora dot com, Starlink dot com, Nykaa dot com, Pagalworld dot com. किसमें किया जाता है? Quora dot com. Next, E F T इनमें से किस माध्यम के द्वारा किया जाता है? Credit card, credit card, debit card, mobile wallet, point of sale, ACH transfer. तो किसके द्वारा किया जाता है? सभी के द्वारा, ठीक है। आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, एसीएच ट्रांसफर क्या है? तो क्या है इसका फुल फॉर्म देख लीजिए, ऑटोमेटेड क्लियरिंग हाउस नेटवर्क है। इसमें क्या किया जाता है? Bank to bank money transfer किया जाता है, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिकली। तो दोस्तों हमारा आज का वीडियो यहीं समाप्त होता है। आपको क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए जिससे कि आपको पल पल पर नोटिफिकेशन मिलते रहे, और हमारे वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ ताकि ज़रूरतमंदों तक ये वीडियो पहुँच सके। Thank you so much for watching.